Hello friends, jay Mata Di। To aap sabhi ko aapke channel mein bahut bahut swagat hai. तो मॉर्निंग का समय था तो मैं सारा काम निपटा लिया है मॉर्निंग का, और दोपहर के लंच की तैयारी कर रही हूँ। तो पी रही हूँ चाय। तो आ जाइए, आप भी पी लीजिए। तो मैंने सोचा थोड़ी सी चाय और कुछ खा लेती हूँ, इसके बाद में खाना बनाने की तैयारी करती हूँ। तो आज मैं ना बाकला और आलू की रेसिपी बनाऊँगी, दाल चावल रोटी, तो वो मैं आपके साथ शेयर करूँगी। तो प्लीज़ अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो please subscribe Kar lijiye, बेल को दबा दीजिए ताकि आपको notification dwara हमारी आने वाली video आप तक पहुंच जाए। तो फ्रेंड्स, क्योंकि आज हमारा वीडियो ना थोड़ा सा लंबा है, मैं वैसे भी वीडियो लंबा नहीं बनाती हूँ, तो आज मेरा थोड़ा सा वीडियो लंबा हो गया है। तो प्लीज़ आप हमारे video को फुल वॉच कीजिए और बने रहिए, क्योंकि आज मैं ना कुछ आपसे बात करूँगी तो अपने हस्बैंड के बारे में। तो मैं आज ना मैं आपको इसलिए बात क्या करने वाली हूँ, क्योंकि मेरे हस्बैंड ना बहुत काम करते हैं, मेहनत का काम करते हैं, यानी कि कारपेंटर, और कारपेंटर का काम बहुत मेहनत का काम होता है, क्योंकि ये काम ऐसा होता है कभी काम मिल गया तो चल गया, नहीं कभी कभी होता है तो बहुत परेशानियाँ और बहुत ही दिक्कतें आती हैं मेरे हस्बैंड को, क्योंकि ये रात को भी नहीं मानते और रात को भी ये नाइट में भी काम करते हैं। तो मैं मना करती हूँ, मगर क्या करें, काम नहीं करेंगे तो घर का खर्चा कैसे चलेंगे। ये हमने जो हमने ये मकान है ये बहुत मुसीबतों से मैंने बनाया होता। आज से मैं जब ये गांव में रहती थी, आज से बीस साल पहले, तो मैं बहुत परेशानी और दिक्कतें होती थी, वहाँ से मैं चली आई। तो यहाँ पे मैंने दस से पंद्रह साल में किराए से मकान में रही थी, और इसके बाद मैंने सारी अपनी चीज़ें, यानी कि जो भी हमारी सास ने मेरी शादी में दी थी और मेरी मम्मी पापा ने दी थी, सारी चीज़ें हमने बेच के और मैंने थोड़ी सी जगह ले ली थी। इसके बाद धीरे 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 मैंने चारों ओर दीवार उठाए, जितना पैसा जुड़ा। इसके बाद जब पैसा दो तीन साल बाद जोड़ पाए तो उसका हमने लिंटर डलवाया। फिर इसके बाद दो तीन चार साल के बाद लिंटर डलवा के और मैंने उसमें अपनी टीन डाल ली थी, उसी में गुजारा कर रही थी। इसके बाद मैंने दो तीन साल के बाद जब पैसा हमारे पास आया, थोड़ा सा बन गया, तो मैंने लिंटर डलवाया। इसके बाद तीन चार साल, दो तीन साल के बाद मैंने इसका प्लस्तर कराया। तो इस तरीके से मेरे दस साल, कम से छः से आठ साल मुझे इस मकान को तैयार होने में लगा, और अब जाके इतना मेरा मकान थोड़ा सा अच्छा बन गया है। और तो ये होती है दिक्कतें बहुत आती, मैं हम लोगों ने बहुत मुसीबतें झेली, बहुत मुसीबतें आई, तो अब जाके थोड़ी सी बस अब ये होता है कि मेरे हस्बैंड का कभी काम होता है कभी नहीं होता है, तो बहुत सारी दिक्कतें आ जाती हैं। तो मैं भी यही बस आशा कर रही हूँ कि भी मेरा भी यूट्यूब पे कुछ ऐसा अच्छा सा हो जाए, रिस्पॉन्स मिल जाए, ताकि मेरे हस्बैंड को थोड़ी सी हमारी हेल्प मिल जाए।
कोशिश में लगी हूँ और मैं आज इतना खुश भी हूँ, आपको बताने वाली हूँ कि जो हमारी जो क्लीनिंग वाली मैंने जो वीडियो डाली थी, उसका बहुत अच्छा खासे व्यूज़ आए और आ रहे हैं। मुझे बहुत खुशी मिली इस चीज़ को कि सभी ने हमारा बहुत साथ दिया और बहुत साथ दिया, मुझे समझाया, बहुत खुशी महसूस हो रही है। तो ऐसा लगता है, आशा लगता, आशा हो रहा है कि हाँ अब मेरे चैनल का कुछ हो जाएगा और मैं बस मेहनत करूँगी, बस माता रानी और हमारे साथ के जितने जुड़े हैं तो उनका भी आ, हमारे साथ ही साथ चलते रहें और ये उनका भी कामयाबी हो। तो मैं आलू काट रही थी और साथ में मैं जितनी मेरे साथ के जुड़े हुए फ्रेंड्स से मैं उनके वीडियो भी देखती जा रही थी और काम भी करती जा रही थी क्योंकि मैं मॉर्निंग में ही मुझे टाइम मिलता है और नेट अच्छा चलता है तो मैं उसी समय क्योंकि दोपहर इसके बाद शाम के बाद मेरा जो नेट है वो नहीं अच्छा चलता है तो मैं किसी का भी वीडियो नहीं देख पाती हूँ। तो वही मैं वीडियो भी देख रही हूँ अपने फ्रेंड्स के और अपना काम भी कर रही हूँ। तो वही मैं दोपहर का लंच तैयार कर रही हूँ। तो फ्रेंड्स, hamare video पर यूँ ही बने रहिए और फुल सपोर्ट कीजिए क्योंकि आपके सपोर्ट के बिना मेरा कुछ नहीं होने वाला और मैं बहुत परेशान हूँ। मैं किसी को नहीं बता सकती कि परेशानी क्या है। तो यूट्यूब पे आके ही मैं अपने जो परेशानी वो मैं बता सकती हूँ और कहो कि मैं रिश्तेदारी में या रिश्तेदारी में, पहली बात रिश्तेदारी में अपनी अपनी बात कभी धर, रखना नहीं चाहिए, अपनी मुसीबतें कभी बताना नहीं चाहिए क्योंकि रिश्तेदार अपने होते तो हैं बट वो किसी मुसीबत में जल्दी साथ नहीं देने, देते हैं। और कुछ होते हैं रिश्तेदार बहुत अच्छे होते हैं जो आपके मुसीबत में साथ देते हैं बट हमारे यहाँ ऐसा नहीं है। हमारे रिश्तेदारी में रिश्तेदार कोई ऐसा नहीं है जो हमारी मुसीबतों को, हमारी मुसीबतों में वो आए सुख दुख, कभी वो दुख में शामिल नहीं हुए हैं। तो वो जब मेरे साथ नहीं हो रहा तभी मैं आपको बता रही हूँ। और शायद ऐसा बहुत लोगों के साथ होता हो, होगा कि जब मुसीबतें आती हैं तो कोई रिश्तेदार आपके साथ नहीं खड़ा होगा और कितनी भी आप मुसीबत में खड़े हों तो यही होता है। तो अपने माँ बाप होते हैं वही खड़े होते हैं और इसके बाद कोई अपना नहीं होता है। भाई हैं, भाभी हैं, ये तो रिश्तेदार में रिश्तेदार नहीं होते, ये तो अपने होते हैं, तो ये तो अपने खड़े ही होंगे। और कहो कि हमारे अपने रिश्तेदार अपने ससुराल के पक्ष हों या अपने मायके के पक्ष हों, कोई नहीं खड़ा होता है। और अच्छे होते हैं तो खड़े हो जाते हैं, बट अपने माँ बाप और भाई भाभी के सिवा कोई नहीं आपकी लाइफ में खड़े होगा। तो इधर सब्ज़ी बन चुकी है।
और उधर दाल दाल है वो भी बन चुका है। तो हम दाल का तड़का लगाने के लिए कढ़ाई में हमने प्याज, लहसुन और मिर्चा, जीरा और टमाटर डाल के उसको हमने तड़का लगा दिया है और चावल बना लिए, रोटी भी सेक लिए तो आपको दिखाते हैं। तो देख सकते हैं कि मैंने दाल, सब्ज़ी, अचार और रोटी और चावल बना के रख लिया है। तो मॉर्न उसके दूसरे का क्लिप है तो मेरी भाभी अपने घर जा रही थी क्योंकि घर होली आ रही है तो घर तो जाना ही है अपने घर।
तो आज ना मेरे पप्पी के कल चोट लग गई थी बहुत ज़्यादा इसके और ये अभी हमने इसमें पट्टी बांधा था। तो कुछ आराम मिला, मैंने दवा लगाई थी मुँह तो कुछ तो आराम मिला है और कल से बेहतर है, बेटर है कि दर्द नहीं इतना नहीं हो रहा है, पर इसे दर्द हो रहा है। कुछ कुछ दर्द हो रहा है जो हाथ है इसका आगे का, वो अपना हाथ नहीं रख पा रहा नीचे। काफ़ी बहुत बुरा लग रहा, देखिए, देखो, ये देखिए। और पता है ये अभी जब मेरा भाई, मेरा बेटा है अर्जुन, वही उठा कर लाया था सड़क पर से तो ये सड़क पे ऐसे ही घूम रहा था। इसकी मम्मी ख़त्म हो गई थी, एक्सपायर हो गई थी। यही जो सड़क पे घूमने वाली कुतिया होती हैं, उन्हीं का ये बच्चा है। और तो ये उसकी मम्मी जब एक्सपायर हो गई तो ये गंदा गंदा सा घूम रहा था, तो ये उठा लाया था वहाँ से। तो ये आठ दिन का था, इसकी आँखें भी नहीं खुली हुई थी। और मैंने इसे, इसको हमने पाला, इसको हमने सेया और ये हमारा बहुत पति प्यारा है। और बस इसके चोट कर लग गई थी एकदम से, तो ये बेचारा अब ये बैठा है, चल नहीं पा रहा है। और इसको लेटरिन बाथरूम सब हमें कराना पड़ता है, मुझे ले जाना पड़ता है बाहर। और अच्छा बात है कि ये अंदर नहीं, घर में नहीं करता है और ये चिल्लाने लगता है कि मुझे बाहर ले चलो, तो हम तुरंत बाहर। और रात को भी ये चिल्लाने लगता है तो हम जान जाते हैं कि इसे फ्रेश होना है, तो ये हम इसे बाहर आ जाते हैं लेकर। तो बताइएगा, मुझे तो ये बहुत पपी प्यारा है और बहुत प्यारा है। <laughs> और ये भी मेरा भी बहुत ख्याल रखता है। जब भी कोई आ जाता है दरवाजे के पास तो ये तुरंत, मैं नहीं आ पाती हूँ दरवाज़ा खोलने, और ये पहले आ जाता है <laughs> और देखता है कि कौन आया है। <laughs> और अगर कोई अनजान आ जाता है तो बहुत भौंकता है, किसी को इधर भनक इधर निकलने ही नहीं देता है। देख सकते हैं।
बहुत प्यारा सा पपी है। और बस बहुत दुख लग रहा है, इसके चोट लग गई है। हाँ आज तो डॉक्टर मिलेंगे नहीं, आज संडे है तो कल मैं इसे ले जाऊंगी, पट्टी करवाऊंगी। और पट्टी मैंने घर में ही कर दिया था, मूव लगा दिया था, उससे बहुत काफ़ी आराम मिला इसे। और वो मैं आपको दिखा नहीं पाई। और कितना शांत बैठा है ना। <laughs>
तो आप देख सकते हैं, देखिए कितनी चोट लगी हुई है फ्रेंड्स। तो मैं कल ले जाऊंगी इसे और इसको इंजेक्शन एक लगवाऊंगी। तो फ्रेंड्स, आज का हमारा वीडियो कैसा लगा? तो मैं बस यहीं पे एंड करती हूँ अपना वीडियो। तो लाइक और कमेंट ज़रूर कीजिएगा।